इस rakshabandhan अपने भाइयों के लिए बनाएँ बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी और इस रेसिपी को बनाने में आपको बहुत ही कम मेहनत लगेगी और साथ ही साथ दो से तीन इंग्रेडिएंट में ये मिठाई बनके तैयार हो जाएगी। आज मैं बनाऊंगी ब्रेड की बहुत ही टेस्टी, सॉफ्ट, जूसी rasmalai की रेसिपी, जिसको खाने के बाद आप बाज़ार से rasmalai लाना भूल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ आठ स्लाइस ब्रेड की। मैं यहाँ पे White bread यूज़ कर रही हूँ। rasmalai आप White bread से ही बनाएं, ब्राउन ब्रेड में अच्छी नहीं बनेगी। ब्रेड के कॉर्नर्स को सबसे पहले इस तरह से कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं, कॉर्नर के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन कॉर्नर को काट लेने से आपकी मिठाई जो है बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। थोड़ा सा भी इसमें हार्डपन नहीं आएगा, मतलब कि उसका जो कॉर्नर है थोड़ा सा सख्त होता है, इसीलिए मैं इसको निकाल दे रही हूँ। ये जो कॉर्नर है इसको फेंकेंगे नहीं, इसको हम लोग ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। तो ये जो हमने साइड्स को कट करके ब्रेड को रखा है उसको हम लोग दो पीसेस में इस तरह से कट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे दो पीसेस में कर रही हूँ। अगर आपका ब्रेड बड़ा है तो आप चार पीसेस में भी कर सकते हैं और जैसा मन वैसा शेप दे सकते हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पे एक पैन को गर्म की हूँ, इसमें डाल देंगे मलाई वाला दूध। तो मेरे पास 500 ml दूध था जिसको मैंने रिड्यूस करके 250 ml कर लिया है। उसको मलाई के साथ मैं इसको इसमें डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो 500 ml दूध लेके इसको अच्छे से मिक्स करते हुए उसका मलाई बना सकते हैं। जैसे हम लोग खोआ बनाते हैं बिल्कुल वही सेम प्रोसेस से हमें इसको बनाना है। तो मेरे पास पहले से ही था तो मैं उसी को डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो इसमें 500 ml दूध को रिड्यूस करके बना सकते हैं। तो ये देखिए, इसको इस तरह से मिक्स करते हुए हम लोग इसको पका लेंगे। मेरे पास पहले से था इसीलिए मैं इसलिए ले ले रही हूँ ताकि इसका प्रोसेस थोड़ा जल्दी हो जाए। आप चाहे तो यहाँ पे जो खोआ मार्केट में मिलता है उसको भी लाके यूज़ कर सकते हैं, या फिर इंस्टेंट खोआ जैसे हम लोग बनाते हैं ना मिल्क पाउडर से, उसको भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, दूध का मलाई जो है उसको मैं इस तरह से सेपरेट कर ले रही हूँ ताकि हम लोग का जो खोआ है वो बहुत ही अच्छे से बन पाए। तो ये देखिए, इस तरह से साइड्स में हम लोग का जो मलाई है उसको सेपरेट करते जाएंगे और दूध को तकरीबन तीन चौथाई हिस्सा खपा लेंगे। तो ये देखिए, दूध हम लोग का अच्छे से खप गया है। इससे ज़्यादा नहीं खपाएंगे, नहीं तो जल जाएगा। अब सारा मलाई को इस तरह से स्क्रैच करते हुए दूध में मिलाएंगे ताकि हम लोग का जो मलाई है वो दूध में अच्छे से मिक्स हो जाए और खोआ अच्छे से बनके तैयार हो जाए। तो इस तरह से स्क्रैच करते हुए सारा मलाई को मैं यहाँ पे मिला ली हूँ। अब हम लोग इसमें डालेंगे चीनी। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच चीनी डाली हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा चीनी डाल सकते हैं। चीनी को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम हाई फ्लेम पे इसको तकरीबन एक मिनट के लिए पका लेंगे ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए और खोआ अच्छे से बनके तैयार हो जाए। तो ये हम लोग का खोआ बनके तैयार है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पे ली हूँ एक लीटर दूध। दूध को इस तरह से मिक्स करते हुए हमें खपाना है। तो दूध यहाँ पे एक लीटर है तो हमें 600 ml तक दूध को खपा लेना है, मतलब 400 ml दूध को रिड्यूस कर लेना है। फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा केसर के धागे। ये इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं। केसर को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से मिक्स करते हुए हमें इसको पका लेना है। दूध को मीडियम लो फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए पकाते रहते हैं।
और साथ ही साथ चलते हैं हम लोग थोड़ा सा और काम कर लेते हैं, जो हमने ब्रेड के स्लाइसेस को कट करके रखा है और उसमें हम लोग जो खोआ बना के रखा है उसको हमें फिल करना है। तो जो खोआ हमने बनाया था उसको मैंने स्प्रेड कर दिया था प्लेट में, जो ठंडा हो गया है बहुत ही अच्छे तरीके से। इस खोआ को चम्मच की मदद से हल्का सा मैश कर लेंगे। उसके बाद हमने जो ब्रेड के स्लाइसेस बनाए हैं उसमें एक तरफ से इस तरह से खोआ को स्प्रेड करेंगे। जैसे हम लोग बटर को स्प्रेड करते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें खोआ को स्प्रेड करना है। खोया को स्प्रेड करने के बाद जो दूसरा स्लाइस रखा है हमने ब्रेड का, उसमें इस तरह से इसको कवर करना है और इसी तरह से सारे ब्रेड के स्लाइसेस में हमें कर लेना है। आप फिर से एक बार देख लीजिए, जो हमने ब्रेड के स्लाइस लिया है उसके ऊपर खोआ को इस तरह से स्प्रेड करना है, जैसे हम लोग बटर को स्प्रेड करते हैं। उसके बाद ब्रेड का दूसरा जो स्लाइस कट करके रखा है हमने उसके ऊपर उसको इस तरह से ढक देना है। जैसे हम लोग सैंडविच वगैरह बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनाना है। खोआ डालने से इसके अंदर जो इसका टेस्ट है वो बहुत अमेजिंग आती है। तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर करें। बस खोया को अपने पसंद से आप milk पाउडर वाला भी ले सकते हैं या मार्केट वाला भी ले सकते हैं। तो ये देखिए सारे ब्रेड के अंदर फील हो गया है। तो अब हम लोग दूध को चेक कर लेते हैं। तो दूध भी बहुत हद तक रिड्यूस हो गई है और केसर की वजह से हल्का सा कलर आया है, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा डार्क कलर के लिए ये लाइम येलो कलर डाल रही हूँ दो बूंद। ये इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं। ये डालने से बस इसका कलर जो है वो बिल्कुल मार्केट में जैसे मिलता है ना rasmalai, हल्का हल्का येलो कलर, बिल्कुल वैसे ही हो जाएगी। फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर और इसमें डालेंगे दो बूंद रोज़ एसेंस का। ये इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली ये पसंद है इसलिए मैं यहाँ पे दो बूंद रोज़ एसेंस का डाल रही हूँ। रोज़ एसेंस डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब जो हम लोग का दूध है वो बहुत हद तक गाढ़ी हो गई है, लेकिन इसे थोड़ा सा और गाढ़ा बनाएंगे तो इसके लिए दो तीन मिनट और पका लेंगे और दो तीन मिनट बाद देखेंगे कि दूध परफेक्ट कंसिस्टेंसी का हो गई है। जितना rasmalai के लिए हमें गाढ़ी दूध चाहिए उतनी गाढ़ी हो गई है। मैं आपको एक बार चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए दूध जो है वो परफेक्ट कंसिस्टेंसी का हो गई है। अब हम लोग इसमें डालेंगे चीनी। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा कप चीनी। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जितना आपको चाहिए उतना चीनी आप इसमें डाल सकते हैं। चीनी को डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और चीनी के पिघलने का वेट करेंगे। अच्छे से जब चीनी पिघल जाएगी तब हम लोग इसको थोड़ा देर पका लेंगे, तकरीबन एक से दो मिनट। और एक दो मिनट बाद देखेंगे कि हम लोग का जो ये दूध है परफेक्ट कंसिस्टेंसी का हो गई है, जैसे rasmalai में चाहिए। अब हम लोग इसको बिल्कुल भी नहीं पकाएंगे, इसको हम लोग थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हमने जो ब्रेड का स्लाइसेस रखा है उसमें पोर करेंगे, तो हल्का सा इसमें ठंडा करेंगे। उससे पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा कटे हुए dry fruits. मैं यहाँ पे काजू और बादाम का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से जो आपको पसंद है वो dry fruits में डाल सकते हैं।
dry fruits को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हम लोग का जो rasmalai का रस है वो बन के तैयार है, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। अब हम लोग इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तकरीबन पाँच मिनट में अच्छे से ठंडी हो जाएगी। उसके बाद हम लोग इसको पोर करेंगे। तब तक हम लोग जो ब्रेड कट करके रखा है उस ब्रेड को हम लोग इस ट्रे में सजा लेंगे। मैं यहाँ पे एक केक टिन ले रही हूँ। अगर आपके पास केक टिन नहीं है तो आप इसमें कोई थाला या फिर कोई बोल भी ले सकते हैं। इस तरह से केक को सजा लेंगे। ऐसा करने से हम लोग का जो ब्रेड का rasmalai है उसको हम लोग इजीली सर्व कर पाएंगे, क्योंकि जैसे ही हम लोग इसके ऊपर रस डालेंगे ना, ये बहुत सॉफ्ट हो जाएगी, तो निकालने में थोड़ा सा मुश्किल होगा। इसलिए मैं इसको इस तरह से अच्छे से सजा ले रही हूँ ताकि इसको ईजिली निकाल पाऊँ। तो अब हम लोग का rasmalai का रस हल्की सी ठंडी हो गई है। अब इसके ऊपर इस तरह से पोर करेंगे। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी पहले से कितना गाढ़ा हो गया है। पहले कितना पतला था, जैसे ही हल्का सा ठंडा हुआ वैसे ही कितना गाढ़ा हो गया है। इसके ऊपर इस तरह से पोर कर देने के बाद हल्का सा इसको हम लोग ठंडा कर लेंगे। उसके बाद इसको सर्व करेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा dry fruits डाल देंगे ताकि ये दिखने में भी अच्छा लगे और खाने में भी अच्छा लगे। हल्का सा इसको ठंडा करके हम लोग सर्व करेंगे। तो सर्व करने के लिए इस तरह से एक स्पैचुला लेंगे। उसके बाद बहुत ही इजीली इसको हम लोग निकाल पाएंगे इस तरह से। ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल गया और हम लोग इसको इस तरह से सर्व करेंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इस वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और इस rakshabandhan अपने भाई को खिलाएं बहुत ही टेस्टी bread rasmalai की recipe, वो भी कम खर्च में।